Hello guys, welcome back to our channel. आप सभी का इस चैनल पर स्वागत है। आज हम Tissue पढ़ेंगे, नया चैप्टर स्टार्ट किया है क्लास -9th का। ये आपका इंट्रोडक्शन पार्ट होने वाला है। इसमें हम पढ़ेंगे कि कौन कौन से टिश्यूज़ पाए जाते हैं, कितने टाइप के होते हैं। सब बहुत सिंपल में होगा और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, बहुत अच्छे से समझ में आएगा आप लोगों को। आओ अब हम Tissue की डेफिनेशन पढ़ने जा रहे हैं। A group of cell that are similar in structure and work together to achieve particular function form a tissue. Tissue क्या होते हैं? जो आकृति में एक समान हो, बने किससे हैं? सेल्स से ही बने हैं। जब बहुत सारी सेल्स मिलके, बहुत सारी सेल्स मिलके, अ, सेम वर्क करती हैं और स्ट्रक्चर में सेम होती हैं, तो हम उसको Tissue कह देते हैं और एक पर्टिकुलर वर्क करती हैं, राइट। वे कोशिकाएँ जो आकृति में एक समान होती हैं, किसी एक विशेष कार्य को एक समान, एक साथ पूरा करती हैं, उसी को हम क्या कहते हैं? Tissue कहते हैं, ठीक है। A group of cells that are similar in work and structure, uh, in work and structure and work together and achieve a particular function form a tissue, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया हो कि Tissue क्या होता है, ठीक है। मान लीजिए बहुत सारे, अ, क्लास में रूममेट्स हैं, क्लास में, अ, क्लासमेट्स हैं, सॉरी, अ, मैंने वो सब एक फंक्शन कर रहे हैं और सब सेम साइज़ के हैं, ठीक है। सेम साइज़ मतलब सेम, अ, सेम हाइट है सबकी, ठीक। और मैंने उनको सेम वर्क करने के लिए दिया, तो वो क्या हो गया, एक ग्रुप बन गया। तो हम वही, वो एक एक इंडिविजुअल सेल्स मिलके एक ग्रुप बना लिया जिसको हमने Tissue कह दिया, और वो एक पर्टिकुलर फंक्शन वर्क कर रही है, ओके। अब Tissue जो होता है पौधों में भी होता है और जंतुओं में भी पाया जाता है, in plants and animals also. तो देखो, अ, जो प्लांट्स होते हैं, अब हम प्लांट्स पे चलते हैं। प्लांट Tissue, आई होप ये आपको दिख रहा होगा, राइट। अम, देखो अब हम प्लांट Tissue की बात करेंगे। प्लांट Tissue जो होते हैं वो स्थिर होते हैं, वो ना ही गति करते हैं। उन्हें मेनली क्या होता है, सपोर्टिव Tissue की ज़रूरत होती है, राइट। और स्ट्रक्चरल, अम, टिश्यूज़ की ज़्यादा ज़रूरत होती है उनमें। तो वो, अ, को ऐसे अधि-, बहुत ज़्यादा को, अम, Tissue भी होते हैं जो डेड होते हैं, ठीक है। वो केवल उनको क्या कर रहे हैं, अम, शक्ति प्रदान कर रहे हैं, यांत्रिक शक्ति, ठीक है। तो प्लांट्स में दो टाइप के Tissue होते हैं, एक होता है मेरिस्टेमेटिक Tissue, एक एक होता है परमानेंट Tissue. मेरिस्टेमेटिक का मतलब होता है कि ये कोशिकाएँ क्या होती हैं, डेवलपमेंट में हेल्प करती हैं, उनकी ग्रोथ में हेल्प करती हैं, यानी कि ये कोशिकाएँ विभाजन की क्षमता होती है इनमें। मेरिस्टेमेटिक Tissue में क्या होती है, एक सेल, दूसरी सेल, तीसरी सेल, ये क्या होती है, डिवाइड करती जाती हैं, ठीक है। ये क्या होती है, डिवाइड करती जाती है। तो मेरिस्टेमेटिक तीन टाइप के होते हैं, एपिकल, लेटरल, इंटरकैलरी मेरिस्टेमेट, ठीक है। ये हमें सिर्फ पढ़ना है, इसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में पढ़ेंगे, ओके।
एंड परमानेंट Tissue, अब होता है परमानेंट Tissue. परमानेंट Tissue क्या है? परमानेंट Tissue वो ऊतक है जब विभाज्य ऊतक की जो भी मेरिस्टेमेटिक द्वारा जो बनी कोशिकाएँ हैं वो एक विशेष कार्य करती हैं, ठीक है। जब इनमें विभाजन होने की जो क्षमता होती है ना वो समाप्त हो जाती है, तब वो परमानेंट Tissue में बदल जाती है, यानी कि स्थायी ऊतक में बदल जाते हैं। परमानेंट को हम स्थायी ऊतक कहते हैं। सो समझ गए, जब विभाज्य ऊतक यानी कि मेरिस्टेमेटिक Tissue की जो डिवीज़न करने की क्षमता है वो ख़त्म हो जाए, उसको हम परमानेंट Tissue कहते हैं। अब परमानेंट Tissue भी दो हैं, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स, ठीक है, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। सिंपल का मतलब है जो केवल एक सेल से बने हों, ठीक है, एक समान स्ट्रक्चर हो उन सेल्स की सिंपल में, ठीक है। कॉम्प्लेक्स यानी कि अलग-अलग सेल से मिलके बने हो, माने उनकी स्ट्रक्चर सेम है, उनकी, उनकी स्ट्रक्चर अलग है, साइज अलग है, ठीक है। सिंपल में हम पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा पढ़ेंगे। देखो पैरेन्काइमा में है, हम सबकी स्ट्रक्चर डिटेल में पढ़ेंगे, बट आपको ये पता होना चाहिए कि सिंपल में कौन-कौन सा होता है। सिंपल में आपको पैरेन्काइमा मिलेगा, कॉलेनकाइमा मिलेगा, स्क्लेरेन्काइमा मिलेगा, ठीक है। कॉम्प्लेक्स में हम जाइलम और फ्लोएम पढ़ते हैं। आपको पता है जाइलम का वर्क होता है वाटर को सप्लाई करना और फ्लोएम का वर्क होता है फूड को सप्लाई करना पूरे प्लांट में, ठीक है। तो ये हमारा पूरा जो पार्ट था वो प्लांट Tissue के बारे में था। I hope समझ में आया हो आपको। Plant tissue divided into two parts, meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic जिसमें डिवीज़न की एबिलिटी है, जो ग्रोथ में हेल्प कर रहा है, एंड परमानेंट जिसमें डिवीज़न की एबिलिटी नहीं है, जो लॉस्ट हो चुकी है, उसको परमानेंट कहेंगे, ठीक है। परमानेंट हो गया यानी कि, अम, जब आप वर्क बहुत अच्छा करते हो तो आप क्या हो जाते हो, परमानेंट हो जाते हो, ठीक है। तो वैसे ही समझ लो कुछ, ठीक है। अब हम नेक्स्ट जाएंगे, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे एनिमल Tissue की। अब मैंने आपको बताया कि एनिमल Tissue को क्या होता है, अ, वो मोटाइल होते हैं, राइट। उनको घूमने की भी, फूड को आइडेंटिफाई करना भी होता है उन्हें, ठीक है। एक, अम, आम, कहीं शेल्टर भी चाहिए उन्हें, इधर उधर घूमना पड़ता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो उनमें डिफरेंट टाइप के, अ, Tissue होते हैं, ठीक है। एक होता है एपिथेलियल Tissue. तो animal tissues divided into four parts, epithelial, connective, muscular and nervous. Epithelial का मतलब होता है कि ये क्या करती हैं, ये, ये आपको सपोर्ट देती हैं, आपको, अम, कवरिंग प्रदान करती है, राइट, कवरिंग करती हैं, अ, ऑर्गन्स की, ठीक है। आपकी स्किन के ऊपर एपिथेलियल Tissue है आपकी, जिससे कोई भी, अ, फॉरेन पार्टिकल्स अंदर ना जा सके, ओके।
ये ये काम करती हैं। कनेक्टिव का मतलब होता है, देखो एपिथेलियल में कौन कौन से आएंगे, squamous, cuboidal, columnar, ciliated, stratified, ठीक है। कनेक्टिव का मतलब होता है जैसे आ, मैंने ईंटें लगा दी, अब मैंने एक दीवार तो खड़ी कर दी, बट अब मैं जैसे ही उसको पुश करूँगी वो एकदम गिर जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें सीमेंट नहीं है। कनेक्टिव का मतलब होता है कनेक्ट करके रखना, ठीक है, यानी कि मसल्स को बोन्स के साथ, बोन्स को कनेक्ट करके रखना, ठीक है, स्किन को मसल्स के साथ कनेक्ट करके रखना। तो ये काम कौन करता है? कनेक्टिव Tissue करता है। फिर हम पढ़ते हैं मस्कुलर Tissue। मस्कुलर Tissue में स्ट्राइटेड, स्मूथ एंड कार्डियक होते हैं, ठीक है, वो भी हम पढ़ेंगे। And the fourth is nervous, nervous यानी कि न्यूरॉन्स जो हमें सिग्नल्स देते हैं, हमें एक्शन देते हैं कि हमें ये काम करना चाहिए, हमें बोलना, आ, बोल पढ़ना, ये सब चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। ओके, सो ये है एनिमल Tissue के बारे में। I hope ये आपको इंट्रोडक्टरी पार्ट समझ में आया हो। एपिथेलियल जो आपको कवरिंग देती है, कनेक्टिव जो कनेक्ट करके रखती है ऑर्गन्स के साथ आपको, ठीक है, सबका कनेक्शन बनाए रखती है। मस्कुलर यानी कि आपको मूवमेंट में हेल्प करती है, लोकोमोशन में हेल्प करती है। आ, उसमें भी हम स्ट्राइटेड, स्मूथ एंड कार्डियक अलग पढ़ेंगे हम जब सब डिटेल में पढ़ेंगे। And then fourth is nervous tissue, ठीक है। तो ये आपका एनिमल Tissue के बारे में हो गया। कितने टाइप के Tissue हैं एनिमल में? फोर टाइप के हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर, नर्वस, और उनके भी सब पार्ट्स हैं। सो I hope ये आपको बहुत अच्छी लगी हो वीडियो, समझ में आए। सो अगर आपको ये समझ में आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। Okay, thank you.